Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज का मेरा ये जो ब्लॉग है, मैं इसमें आप सभी के साथ अपने किचन की DEEP CLEANING शेयर करूंगी। क्लीनिंग शुरू करने से पहले मैंने हस्बैंड को और बच्चों को लंच करा दिया है ताकि क्लीनिंग करते वक्त मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। मैं ऐसा ही करती हूँ ताकि क्लीनिंग करते वक्त मुझे कोई और काम ना रहे, सिर्फ मेरा फोकस क्लीनिंग के ऊपर हो। मैंने दही निकाल लिया है और सभी को दे दूँगी। जब मैं दही निकाल रही थी तो बाहर से छवि आवाज़ लगाई कि मम्मा सबसे पहले दही आप मुझे दीजिएगा, उसे दही बहुत पसंद है। फ्रेंड्स, उसके पैर में चोट लग गया है इसलिए वो बिस्तर पे बैठी है और वो वहीं से दही मांग रही थी। हस्बैंड ने ऊपर के सेल्फ के सारे डब्बों को उतार दिया है। फ्रेंड्स, मैं ऊपर से ही सफाई शुरू करती हूँ, नीचे से शुरू नहीं करती हूँ। महीने में एक बार मैं अपने किचन की DEEP CLEANING ज़रूर करती हूँ, क्योंकि किचन घर का एक ऐसा हिस्सा होता है जहाँ बहुत जल्दी गंदगी जमा हो जाती है। टाइम टू टाइम क्लीनिंग करने से हमारा किचन हमेशा क्लीन दिखता है और नेक्स्ट टाइम क्लीनिंग करने पर हमें मेहनत ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है। बड़े बर्तनों को भी नीचे उतार लिया है, ऊपर की सेल्फ बिल्कुल खाली हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर की सेल्फ पर ऑयल की एक पतली लेयर जम गई थी। हस्बैंड उसे डिटर्जेंट से रब कर रहे थे क्योंकि इससे मैट हमारी अच्छी तरह से क्लीन हो जाती है। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे न्यू न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मैंने ऊपर के सेल्फ के सारे डब्बों को क्लीन कर लिया है और सेकंड सेल्फ के सारे डब्बे रुपेश से उतरवा रही हूँ और उनके लिड जो हैं उन्हें चेक भी कर रही हूँ कि कहीं वो खुले तो नहीं हैं, ताकि मैं पानी से वॉश करूँ तो उनके अंदर पानी ना जाए। मैंने दोनों सेल्फ के डब्बों को पूरा उतरवा लिया है ताकि मेरा सेल्फ भी क्लीन हो जाए और डब्बे भी क्लीन हो जाएं। और मैं सारे डब्बों को डिटर्जेंट से वॉश कर रही हूँ। मैं जब वीकली क्लीनिंग करती हूँ तब डब्बों को गीले कपड़े से पोंछ देती हूँ और मंथ की क्लीनिंग में मैं सारे डब्बों को डिटर्जेंट से वॉश करती हूँ। मैंने नीचे के काउंटर को भी खाली कर दिया है और डब्बों को वॉश कर लूँगी, फिर उन्हें धूप में सूखने के लिए छोड़ दूँगी। जब डब्बे सूख जाएंगे तब मैं उन्हें लाके अपने सेल्फ पे लगा दूँगी। दोनों सेल्फ के डब्बे सूख गए हैं, मैंने उन्हें दो घंटे धूप दिखा दिया है और वो अच्छी तरीके से सूख गए हैं। फिर मैं उन्हें ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी। फ्रेंड्स, मैं एक एक प्लेटफार्म को क्लीन करती हूँ और उन्हें सेट करती जाती हूँ ताकि डब्बे बिखरे बिखरे ना दिखे। फिर मैं वॉलपेपर और वॉच की डस्टिंग कर दूँगी। अब मैं सेकंड सेल्फ को ऑर्गेनाइज कर दूँगी। फ्रेंड्स, जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत मुझे बहुत कम होती है, उन्हें मैं ऊपर के सेल्फ पे लगा देती हूँ और जो मुझे कम यूज़ होती है, उन्हें मैं सेकंड सेल्फ के पीछे लगा देती हूँ और स्पाइस के जितने भी डब्बे हैं, उन्हें मैं आगे रखती हूँ ताकि वो आसानी से मुझे मिल सके। फ्रेंड्स, गैस के ऊपर सेल्फ पे मैं स्पाइस और जितनी भी दालें होती हैं उनके डब्बे लगाती हूँ और उनके बगल में मैं अपने कप्स, ग्लास और जो कभी-कभी यूज़ होती हैं कटोरियाँ, उन्हें मैं लगा देती हूँ। फिर मैं अपने खिड़की को अच्छी तरीके से साफ़ करती हूँ। जाली को खिड़की से साफ़ कर लेती हूँ। जाली खिड़की में फंस जाते हैं तो जल्दी निकलते नहीं हैं, इसलिए मैंने ये ब्रश मंगाया है। इस ब्रश की सहायता से जाली अच्छी तरीके से निकल जाती है। बाकी बचे बर्तनों को भी मैं वॉश कर लेती हूँ। ऊपर के दोनों सेल्फ को मैंने क्लीन करके डब्बों को ऑर्गेनाइज कर दिया है। अब मैं गैस को क्लीन कर रही हूँ। इनके सारे स्टैंड को निकाल कर इन्हें अच्छी तरीके से वॉश कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं इसे क्लीन करती रहती हूँ, इसलिए बर्नर के आसपास कोई भी गंदगी नहीं थी, इसलिए मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसे क्लीन करने में। मैं अपने टाइल्स को डिटर्जेंट से वॉश नहीं करती हूँ, क्योंकि डिटर्जेंट से वॉश करने पर टाइल्स की चमक ख़त्म हो जाती है, इसलिए मैं उसे हमेशा शैम्पू से ही साफ़ करती हूँ। और काम करते करते मैं थक गई थी, इसलिए मैंने चाय बनाया और फिर चाय पीने के बाद मैंने काम शुरू किया। नल के ऊपर मैंने एक ग्रेनाइट का टुकड़ा रखा हुआ है, इसके ऊपर मैं अपने डिटर्जेंट को रखती हूँ और बाकी जगह में मैं ग्लास लगा देती हूँ। और फिर मैंने अपने काउंटर को भी सेट कर लिया है। मैं गैस के पार्ट्स को लगा दूँगी। बाकी मेरे सिंक का एरिया जो है, वहाँ के जो टाइल्स है, उन्हें भी मैं क्लीन कर लूँगी। फिर मैंने सूखे कपड़े से अपने किचन के काउंटर को ड्राई कर लिया है। जितना एक्स्ट्रा पानी है उसे ड्राई कर लूँगी। मेरा किचन काउंटर क्लीन हो गया है। मैंने उसे क्लीन करके ड्राई कर लिया है। अब मैं काउंटर के नीचे का एरिया क्लीन करूँगी। वहाँ के जितने भी डब्बे हैं उन्हें पहले मैं बाहर निकाल लूँगी, फिर इस ब्रश की सहायता से मैं सारे मकड़े के जालों को क्लीन करूँगी। यहाँ पे बहुत जल्दी जल्दी मकड़े के जाले पड़ जाते हैं। फिर मैं अपने किचन को धुल लूँगी और उसे वाइप कर दूँगी। मैं वाइप की सहायता से पानी को अच्छी तरीके से वाइप कर दूँगी ताकि किचन हमारा जल्दी से सूख जाए। फ्रेंड्स, मैंने फ्रिज को पहले ही क्लीन कर लिया था।
अब मैं सिंक के नीचे का एरिया क्लीन करूँगी। पहले मैं मकड़े के जालों को साफ़ करूँगी, फिर मैं उस एरिया को पानी से वॉश करूँगी, पाइप वगैरह को सबको। फ्रेंड्स, अब मेरा किचन क्लीन हो गया है। किचन क्लीन होने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा था, ये बहुत सुंदर लग रहा था। किचन क्लीन होने के बाद फ्रेंड्स, किचन का फुल व्यू देखिए। फ्रेंड्स, मेरे किचन की DEEP CLEANING आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने kitchen tour का वीडियो बनाया है फ्रेंड्स, उसे आप ज़रूर वॉच करिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अब मैं ब्लॉग को यहीं समाप्त करती हूँ। Thanks for watching.